चार बच्चे अपनी हिंदी व्याकरण की पुस्तक निकालिए, उसमें पेज नंबर नाइन्टी टू निकालिए। इसमें है अध्याय सत्रह, अपठित गद्यांश, यानी कि अनसिस पैसेज। अपठित मतलब गद्यांश मतलब होता है जो आपने पहले ना पढ़ा हो, ठीक है। देखिए, अपठित गद्यांश का अर्थ है पाठ का ऐसा अंश जिसको पहले न पढ़ा गया हो, जिसे आपको अपनी पाठ्य पुस्तक में से ना लिया गया हो। ऐसे अपठित गद्यांशों को पढ़कर नीचे दिए गए प्रश्नों के उत्तर गद्यांश के आधार पर देने होते हैं। जो आपके पाठ में ना हो, कहीं बाहर से आ रखा हो, आपने नहीं पढ़ा हो, तो उनके जो प्रश्नोत्तर होते हैं वो गद्यांश में से ही छांटने होते हैं। इन उन प्रश्नोत्तरों को छांटते समय क्या क्या बातें ध्यान में रखनी चाहिए, देखो पहले गद्यांश को तीन दो तीन बार अच्छे से पढ़ना चाहिए। उनके साथ नी, नीचे दिए गए प्रश्नों को पढ़कर गद्यांश में से उत्तर चुनने चाहिए तथा उन पर निशान लगाना चाहिए। प्रश्नों के उत्तर अपनी भाषा में लिखने चाहिए। उत्तर केवल एक या दो वाक्य में ही देने चाहिए। अब देखिए, आइए कुछ अपठित गद्यांशों के अभ्यास देखते हैं। अब देखो यहाँ पे जैसे है, सोहन एक छोटा लड़का है, वो प्रतिदिन आम के पेड़ के नीचे बैठकर अपना पाठ याद करता है। सोहन के पिता को एक परेशानी थी। आम के पेड़ पर जब फल लगते तो बच्चे पत्थर मारकर आम तोड़ने की कोशिश करते थे। रोज रोज की घटनाओं से तंग आकर सोहन के पिताजी ने आम के पेड़ कटवाने का निश्चय कर लिया। एक दिन पेड़ काटने वाले कुल्हाड़ी लेकर आ गए। सोहन आ, सोहन के पिताजी ने आम का पेड़ कटवाने का निश्चय कर लिया। एक दिन पेड़ काटने वाले कुल्हाड़ी लेकर आए। सोहन ने पेड़ काटने से मना कर दिया। उसने कहा, मैं इस पेड़ को कटने नहीं दूंगा, यह मेरा दोस्त है। पेड़ सारी जहरीली गैस लेकर हमें शुद्ध हवा देते हैं। पेड़ हमें ठंडी छाया और मीठे फल देते हैं। तो हमने इसमें एक गद्यांश पढ़ा। अब प्रश्न उत्तर हमें इसी से लिखने हैं। अब जैसे पहला प्रश्न है, सोहन प्रतिदिन कहाँ बैठकर अपना पाठ याद करता था? तो ये देखो, आम के पेड़ के नीचे, आम के पेड़ के नीचे बैठकर। तो सोहन प्रतिदिन आम के पेड़ के नीचे बैठकर अपना पाठ याद करता था। दूसरा है, सोहन के पिताजी ने पेड़ कटवाने का फैसला क्यों लिया? क्यों लिया? जब आम के पेड़ पर फल लगते थे तो बच्चे पत्थर मारकर उन्हें तोड़ने की कोशिश करते थे। इस तरह की घटनाओं से तंग आकर उनके पिताजी ने पेड़ कटवाने का फैसला किया। ठीक है, ये देखो, घटनाओं से तंग आकर पिताजी ने, है ना। फिर है, पेड़ काटने वाले क्या लेकर आए? तो पेड़ काटने वाले कुल्हाड़ी लेकर आए। पेड़ों से क्या लाभ होता है? तो पेड़ों से क्या लाभ होता है?
पेड़ जहरीली गैस लेकर हमें शुद्ध हवा देते हैं और पेड़ हमें क्या देते हैं? ठंडी छाँव और मीठे फल मिलते हैं पेड़ों से हमें। अब गद्यांश में से दो छांट कर दो संयुक्त अक्षर वाले शब्द लिखिए। संयुक्त अक्षर तो ये हो गए आपकी कुल्हाड़ी और दोस्त, ठीक है। तो ये हमने किससे छांट के लिखा? ये हमने गद्यांश से ही छांट के लिखा। तो मतलब क्या है, गद्यांश से ही आपको क्या मिलता है, जो गद्यांश है उसी में आपको प्रश्न उत्तर मिलते हैं। अब आगे देखो, एक गद्यांश आपके बुक में पेज नंबर 93 में, उसमें आपको खुद से करना है। उस गद्यांश को आप खुद से पढ़ेंगे। जैसे लाल दीनदयाल एक बहुत बड़े व्यापारी थे, ठीक है, उसको देखिएगा, उसके नीचे प्रश्न उत्तर है, उनको भी आप देखिएगा। अब आगे आपके पास अभ्यास दे रखा है, हम अभ्यास देखते हैं। अभ्यास आपके पास दो है। पहला अभ्यास है, हुदहुद का शरीर बहुत रंग बिरंगा और चटकीला होता है। तो यहाँ पे हुदहुद पक्षी के बारे में दिया गया है। अब आपको क्या करना है, इस अभ्यास को ध्यानपूर्वक देखना है, लिख पढ़ना है, दो तीन बार पढ़ना है। फिर जो प्रश्न उत्तर दिए गए हैं उनको उसी से आंसर लिखना है। इसको हम अपनी कॉपी में करते हैं। तो अपठित गद्यांश लिखकर अभ्यास लिखते हैं। निम्नलिखित गद्यांशों को पढ़िए तथा प्रश्नों के उत्तर लिखिए। पहला है, हुदहुद का सारा शरीर रंग बिरंगा और चटकीला होता है। हुदहुद एक पक्षी है, ठीक है। पंख काले होते हैं जिन पर मोटी और सफ़ेद धारियाँ बनी होती है। गर्दन का अगला हिस्सा बादामी रंग का होता है। चोटी के सिर काले और सफ़ेद होते हैं। चोंच पतली, लंबी तथा तीखी होती है। इस चोंच से यह जमीन के भीतर छिपे कीड़े मकोड़ों को ढूंढ निकालता है। इसकी चोंच नाखून काटने वाली नहरनी से बहुत मिलती है और शायद इसलिए कहीं कहीं इसे हजामीन चिड़िया के नाम से भी पुकारते हैं। तो बच्चा आपने एक गद्यांश को दो तीन बार पढ़ना है। अब इसी में प्रश्न है, हुदहुद का शरीर कैसे होता है? तो हमने क्या पढ़ा था, ये देखो, हुदहुद का सारा शरीर रंग बिरंगा और चटकीला होता है। तो यही हमने उत्तर लिख दिया। फिर है, हुदहुद की चोंच कैसी होती है? तो हमने पढ़ी थी इसकी चोंच कैसी होती है। हुदहुद की चोंच पतली, लंबी और तीखी होती है। ये देखो, पतली, लंबी और तीखी होती है। हमने प्रश्न छांट के उसी से लिख रहे हैं। प्रश्न नंबर तीन है, चोंच से हुदहुद जमीन के भीतर से क्या ढूंढ निकालता है? तो हमने इससे पढ़ा था कि चोंच से क्या निकालता है, ये ये निकालता है, चोंच पतली लंबी तीखी होती है। इस चोंच से ये जमीन के भीतर छिपे कीड़े मकोड़ों को ढूंढ निकालता है, ठीक है। आगे हुदहुद की चोंच किससे बहुत मिलती है? तो हुदहुद की चोंच नाखून काटने वाली नहरनी से बहुत मिलती है। यह हमने पाठ में ही पढ़ा था, इसकी चोंच नाखून काटने वाली नहरनी से बहुत मिलती है। अब है प्रश्न नंबर पाँच, निम्नलिखित शब्दों के बहुवचन लिखिए, गद्यांश में ढूंढ कर लिखिए। धारी, तो हमने गद्यांश में पढ़ा था कहीं पे धारियाँ, देखते हैं कहाँ पे था, निकलता है रंग बिरंगा धारियाँ, यानी कि धारी का क्या होगा, धारियाँ। और फिर है कीड़ा, तो कीड़ा कीड़ा का क्या था गद्यांश में, कीड़ा का था कीड़े। तो ये हमने यहाँ से ढूंढा, कहाँ से, तीखी होती है तो जोर में पीछे छिपे कीड़े। तो यहाँ पे हमने ये गद्यांश को किया और ये हमारा यहाँ पे कंप्लीट होता है। अब इसी में आपके पास जो पुस्तक में दूसरा वाला है, ये देखिए, ये वाला क्रिसमस ईसाई समुदाय के लोगों का पर्व है। यह पर्व हर वर्ष 25 दिसंबर को मनाया जाता है। तो आप इस गद्यांश को खुद करना है, ठीक है। अगर आप कॉपी में ना भी करके अपनी पुस्तक में ये क्या कर सकते हो, आप इनको फिल कर सकते हो। अब कैसे करके, जैसे क्रिसमस का पर्व कब मनाया जाता है, तो आपने यहाँ से निशान लगा दिया इसके नीचे 25 दिसंबर को मनाया जाता है, ठीक है। तो ये आपने खुद से करना है और जो आपको अभी कराया ये आप अपनी कॉपी में करेंगे। तो यहाँ पे हमारा अपठित गद्यांश पूरा होता है, तो इसको आप ध्यान से पढ़ेंगे।